हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि जो basic math का प्रश्न होता है इसे हल कैसे किया जाता है। तो देख सकते हैं पर पहला प्रश्न है, koi mashin 1200 rupaye ghanta चलता है तो 4 घंटा 18 मिनट में कितना रुपए लगेगा। देखिए जो इस तरह के प्रश्न होते हैं इसको हल करना बिल्कुल आसान होता है। सबसे पहले देखिए यहाँ पर दिया हुआ है 1200 रुपये घंटा चलता है। तो देखिए हम लोग सबसे पहले यहाँ पर लिखेंगे एक घंटा। देखिए एक घंटा में लग रहा है 1200 रुपये, यानी यहाँ पर लिखेंगे एक घंटा बराबर 1200 रुपये। देखिए यहाँ पर प्रश्न में 4 घंटा 18 मिनट का निकालना है। तो देखिए हम लोग सबसे पहले 4 घंटा का निकालेंगे। तो यहाँ पर लिखेंगे 4 घंटा बराबर, देखिए जो एक घंटा का है इसमें हम लोग 4 से गुना को करेंगे। यहाँ पर देखिए दो जगह पर जीरो है तो यहाँ पर देखिए दो जगह पर जीरो को लिखेंगे। 4 से गुना 2 में करें तो यह हो जाएगा 8, 4 से गुना 1 में करें तो यह हो जाएगा 4। यानी देखिए एक घंटा में 1200 रुपये लग रहा है तो 4 घंटा में कितना लगेगा, वह लगेगा 4800 रुपये। अब देखिए यहाँ पर 18 मिनट का भी निकालना है। तो देखिए 18 मिनट का निकालने के लिए सबसे पहले आपको 1 मिनट का निकालना होगा। तो देखिए 1 मिनट का निकालने के लिए यहाँ पर देखिए दिया हुआ था 1 घंटा में 1200 रुपये। अगर देखिए 1 घंटा में मिनट की बात करें तो वह होता है 60 मिनट। यानी देखिए 1 मिनट का निकालने के लिए आपको 60 से 1200 में भाग को लगाना होगा। तो चलिए अब हम लोग 1200 में 60 से भाग को लगाते हैं। देखिए एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, 6 से 12 को काटे यह कट जाएगा 2 बार में, इसके अंत में जीरो है तो यहाँ पर एक जीरो लग जाएगा। यानी देखिए 60 से 1200 को काटे तो यह कट जाएगा 20 बार में। यानी देखिए वह जो मशीन है अगर 1 मिनट चलता है तो 20 रुपये लगेगा। प्रश्न में देखिए यहाँ पर था 18 मिनट में और भी निकालना था, तो हम लोग क्या करेंगे, इसके नीचे लिखेंगे 18 मिनट को, और देखिए इसका निकालने के लिए जो एक मिनट का है यानी बीस रुपये, इसमें हम लोग अठारह से गुना को करेंगे। यहाँ पर देखिए आठ से गुना जीरो में करें यह हो जाएगा जीरो, आठ से गुना दो में करें तो यह हो जाएगा सोलह, एक से गुना जीरो में करें तो यह हो जाएगा जीरो, एक से गुना दो में करें तो यह हो जाएगा दो, यहाँ पर हो जाएगा छः, एक और दो को जोड़े तो यह हो जाएगा तीन। यानी देखिए अठारह मिनट का निकल करके आ गया तीन सौ साठ रुपये। यहाँ पर देखिए चार घंटा का था और यहाँ पर अठारह मिनट का, यह दोनों को हम लोग आपस में जोड़ेंगे। यानी सबसे पहले लिखेंगे अड़तालीस सौ को और इसके नीचे लिखेंगे तीन सौ साठ को। यहाँ पर हो जाएगा छः, आठ और तीन को जोड़े यह होगा ग्यारह का एक, एक हो जाएगा हासिल। यहाँ पर देखिए चार है और एक था हासिल तो यह हो जाएगा पाँच। यानी देखिए कोई मशीन जो है बारह सौ रुपये घंटा चलता है तो चार घंटा अठारह मिनट में कितना रुपये लगेगा, वह लगेगा पाँच हज़ार एक सौ साठ रुपये। तो आप लोग अच्छे तरह से समझ गए होंगे कि जो इस तरह का basic math का प्रश्न होता है इसे हल कैसे किया जाता है।